अलो दोस्तों आप सब कैसे हैं आज सिखाऊंगी यह न्यू डिजाइन का डोर मेट यह देखें कितना संदर बना हुआ है मेरी वीडियो परसंद आए तो लाइक करें मेरी चैनल स्बस्क्राइब करें ज्यादा ज्यादा वीडियो सेर करना चलिए मैं स्टार्ट करते हैं यह अब देखें किस तरह से बनेगा यह उपर की साइट पर यह टैन नमबर की मैं सलाई यूज कर रही हूँ और तीन कलर से बनाऊंगी दो कलर अंदर लगाऊंगी और दो कलर यह उपर रहेंगे तो चार कलर से बनाऊंगे अब यहां से देखें दो फिंदे यह यलो रहेंगे और दो फिंदे ये बिलेक रहेंगे है दो फिंदे यालो ये देखए frei ये देखें यहां पे 6 फिंदे हो गई अब 6 फिंदे के बाद ये कलर हम यहां से चैंज कर लेंगे सारे फिंदे ये Green से रहेंगे यह देखो्व दो फिंदे मने चोड़ लिये यह यहीं से पलटा है कि अब जो जैसा कलर है उसी कलर से बनाना है यह देखोंद पूरी रोो को कंप्लेट किया अब देखें यहां पे यलो की जगे पे ब्लैक हो जाएंगे और ब्लैक की जगे पे यलो हो जाएंगे ये देखो ग्रीन के दो फिंदे मैंने छोड़ दिया और सलाई को पलट लिया अब जो जैसा कलर है उसी कलर से बनादा ये देखो ये भी रो अमने कंप्लीट की अब देखें ब्लैक की जगे पे यलो आ जाएंगे ये देखें इस तरह हैं तो ये बाउडर बनाऊंगी शे फिंदों में बाउडर है बागी फिंदे ये ग्रीन है और दो-दो करते हुए हम छोड़ते आएंगे जब तक कि यहां पे दो फिंदे दी बचेंगे दो फिंदे बचेंगे फिर मैं आपको आँगे का बताती है यह देखो पूरी कली मैंने बना लिए इसको कम्प्लीट कर लिए अब यहां तक मैंने फिंदे छोड़ लिए यह सारे फिंदे छूड़ चूड़ चुके हैं अब देखें यलो कलर से में जो जैसा है यह ऊपर का बाउडर उसी तरह से चलेगा जिस तरह से बन लाए इस तर अब देखें यहां से यह सारे फिंदे यलो हो जाएंगे आप इसको 32 फिंदे में भी बना सकती है तो उपर जैसे 32 फिंदे बना रहे हैं मैंने 6 रखे हैं मैं 22 में बना रही हूँ तो 6 रखे हुए हैं बट्रिस बनाओगी तो 8 फिंदे रख लेना यहां और 42 फिंदे में यहां पे 12 फिंदे रखें यह देखें इधर से भी हम पूरी कली को इसको सलाई को कम्प्लीट करेंगे और बाउडर इसी तरह से चलेगा फृर यहां पे हम दूसरा लगा लेगे पहले हम इसको कम्प्लीट कर लेते हैं, तर आपको दिखाएंगे, अब यहाँ से देखें, यह हम रेड लगा लेंगे, यह कली का लड़ हम चांज करते जाएंगे, यह दो कलर मनाएंगे, उपर वाला कलर यही चले गया, तो मैं बना लेती हूँ, यह देखो, फिर से हम यहां इसी तरह से जिस तरह से यह नीचे वाली कली बनी हुई है तो मैं इसी तरह से दो दो फिंदे आम उपर की साट पर छोड़ते जाएंगे और इसी तरह से यह चलता जाएगा तो मैं बना लेती हूं फिर आपको अंगी का बता यह देखो मैंने इसको बना लिया है तो इसमें मै के तयार हो गया है अब मैं इसके अंदर में अंदर लगाऊंगी वो बता यह देखो मैंने तेज फिंदे डाले हुए है 23 फिंदे आप इसको देखें इस तरह से बिनेंगे एक दो तीन चार पाँच छे 23 7 8 9 10 तो दस फिंदे बिन लिए यहां पर देखें तीन का एक कर देंगे इस तरह से अब बाकी फिंदे जो दस बचे हुए है इसी तरह से बुने जाएंगे अब उल्टी सलाई में हमें हिंदे कम नहीं करेंगे फिर सादा सादा सलाई निकालेंगे अब देखें हम 9 फिंदे बिजनेंगे 4, 5, 6, 7, 8, 9 9 के बाद तीन का एक करना है यहां पर इस तरह से अब हम कलर चेंज कर लेंगे यह चाच्चा सलाई निकालूंगी उसके बाद मैं कलर चेंज करतीं जाओंगे देखें किस तरह से कलर चेंज होगा यह देखें इस तरह से हम कलर चेंज कर लेंगे उल्टी सैट से हम कलर चेंज कर लेंगे यह देखें कलर चेंज हो गया है आप इसी तरह से मैं बनाती जाओंगी तीन-तीन फिंदे बीच में कम करती जाओंगी सैट सैट से तो में आपको दिखाऊंगी, इसके हम आपको दिखाऊंगी, इसके हम 4 थीज करना, या तीन और बना यह देखो मैंने चार पीश इसके बना लिए अब मैं इसको चिलना बता हूँ जो इसको चिलना बहुत आसान है यह दो देखें दोनों हमने पीश को उल्टा लगा लिए इस तरह से और इसको इस तरह से हम चिलते जाएं यह देखो मैंने इसको चिल लिया है अब इसको इस तरह से फिर से जोड़ देना है इसी तरह से यह चारों फीश जोड़ जाएंगे इस तरह से तो मैं यह जोड़ लेती हूँ फिर आपको दिखाती है यह देखो मैंने सिल लिया है अब देखो यह जो हमने दो पीस बनाई हुए है तो यह इस तरह से हम इसको जोड़ेंगे यह देखें सीधे रखके हुए है और यह हमने बड़ा बनाया है आपको मैंने 22 फिंदे बताय बावी भिंधे को बनाये मैं इसको yem तो पहले यह दो कि कहां से हम सिलेंगी यह देखें हमने इधर से इस तरह है यह देखें हमने इस तरह से सिलना है कि इसी तरह से मैं सिलती हो इसको यहां तक सिलना है इसको बाउडर के बिल्कुल है यह देखो हमने यहां से लेकर यहां तक इसको सिल दिया है अब देखें यहां से लेकर यहां तक सिलना है इसको यह देखें हमने उल्टा कर लिया इस वाले बाउडर से उपर वाले बाउडर तो इसको हम उल्टा कर लेते हैं और यहां से शुरू करेंगे और यहां तक इसको सिलेंगे, यह देखें, इस तरह से, मैं सिल लेती हूँ इसी तरह से, फिर मैं आपको दिखाते हूँ, यह देखो मैंने सिल लिया है, इसको कंप्लीट कर लिया है, मैंने यह फुल साइज में बनाया है,